हेलो हाय गुड इवनिंग दोस्तों, मैं हूं हर्षिता और आप देख रहे हैं the cinema show, जहां हम आपको फिल्मी दुनिया की खबरों से रूबरू करवाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का सिलसिला। पहली खबर साल 2021 में रिलीज होने वाली पहली हिंदी फिल्म Ramprasad ki Terahvin के बारे में है। खबर है कि सीमा पाहवा निर्देशित ये फिल्म 1 जनवरी को भारत के साथ साथ ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और फिजी में भी रिलीज होगी। इसके लिए फिल्म के प्रोड्यूसर्स जियो स्टूडियो ने फोरम फिल्म्स के साथ कोलैबोरेशन किया है। ये फिल्म एक ऐसे परिवार के बारे में है जिसके मुखिया की डेथ हो गई है और तमाम लोग उसकी तेरहवीं पर इकट्ठा हुए हैं। फिल्म में नसीरुद्दीन शाह, सुप्रिया पाठक, कोंकणा सेन शर्मा, विनय पाठक, मनोज पाहवा, विक्रांत मैसी, ब्रजेंद्र काला और विनीत कुमार जैसे तगड़े कलाकार हैं। Actress Shruti Seth को अचानक से हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ा, जिसके बाद उनकी इमरजेंसी सर्जरी भी हुई। श्रुति ने खुद अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट करके ये जानकारी दी। उन्होंने इसे 2020 का आखिरी झटका बताया। उन्होंने अपनी एक तस्वीर भी पोस्ट की जिसमें वो अस्पताल के बेड पर नजर आ रही हैं। उन्होंने अपने फैंस को हिदायत दी कि सेहत का ख्याल रखें। श्रुति ने लिखा, 2020 ने मुझे और मेरे परिवार को आखिरी झटका दे दिया। मुझे इमरजेंसी सर्जरी में भेजकर मेरे क्रिसमस और न्यू ईयर के सारे प्लान्स बीच में ही रुक गए हैं और मैं यहाँ पर हूँ, बड़ी हेल्थ क्राइसिस से जूझती हुई। मुझे लगता है कि मैंने वो सबक नहीं सीखा था जो मुझे सीखना चाहिए था, लेकिन अब मुझे सीख मिल गई है। मैं अपनी सीख आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अपनी सेहत को लेकर लापरवाह मत होइए। Manoj Bajpayee की हिट सीरीज फैमिली मैन का सीजन 2 आ रहा है। इस मच अवेटेड सीजन 2 का पोस्टर अमेज़न प्राइम वीडियो ने रिलीज किया। पोस्टर में एक टाइम बॉम्ब नजर आ रहा है। कैप्शन में लिखा है, टाइमर के बारे में पता नहीं, लेकिन उत्तेजना का विस्फोट होने वाला है। Manoj Bajpayee और शरीब हाशमी स्टारर इस सीरीज का दूसरा सीजन भी मशहूर डायरेक्टर जोड़ी राज और डी के ही डायरेक्ट करेंगे। साथ ही प्रियमणि और शरद केलकर भी दिखाई देंगे। साउथ की सुपरस्टार सामंथा अक्किनेनी इस सीरीज से अपना डिजिटल डेब्यू करने वाली है। ये कब से एयर होगा इसकी आधिकारिक जानकारी अभी नहीं मिली है, लेकिन कहा जा रहा है कि 12 फरवरी 2021 से इसकी स्ट्रीमिंग शुरू हो सकती है। कोरोना महामारी ने सिनेमा हॉल्स के बिजनेस को बुरी तरह प्रभावित किया है। भीड़ अवॉइड करने की जरूरत और ओटीटी की बढ़ती स्वीकार्यता ने थिएटर बिजनेस पर काफी असर डाला है। सिनेमा हॉल्स खुलने के इतने दिनों के बावजूद वहां रौनक नहीं लौट पाई है। शायद यही वजह है कि बड़ी फिल्में सिनेमाघरों में अभी भी रिलीज नहीं हो रही हैं। ये सिलसिला जनवरी 2021 में भी जारी रहेगा। पूरी जनवरी एक भी बड़ी फिल्म रिलीज नहीं हो रही है। बस कुछ छोटे बजट की फिल्में सिनेमाघरों में लगेंगी, जिनमें Ramprasad ki Terahvin, ट्वेल्व ओ क्लॉक, मेरे देश की धरती, लूप लपेटा और गालिब जैसी फिल्में शामिल हैं। ओटीटी पर फिल्में रिलीज होने का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन उनमें भी कोई बड़ी फिल्म नहीं है।
Actress Kirti Kulhari ने Marital rape पर अपनी बात रखी है। उन्होंने कहा कि अब वक्त आ गया है कि Marital rape के खिलाफ आवाज उठाई जाए। कीर्ति हाल ही में web series criminal justice behind the closed doors में नजर आई थी। ये सीरीज इसी अपराध के इर्द गिर्द बुनी गई कहानी पर आधारित है। कीर्ति ने कहा, हमारी सीरीज वैवाहिक जीवन में बंद दरवाजे के पीछे होने वाले अपराध पर प्रकाश डालती है कि कैसे एक आदमी प्यार के नाम पर अपने रिश्ते पर हावी हो जाता है और उसके कैसे नतीजे आते हैं। अब वक्त आ गया है कि हम Marital rape और हिंसा जैसे क्रूर अपराधों के खिलाफ आवाज उठाएं। ये एक दर्द है जिसे शिक्षित और अशिक्षित महिलाएं चुपचाप सहती आ रही हैं। शत्रुघ्न सिन्हा के बेटे Luv Sinha ने एक्टिंग को लेकर अपनी हसरत जाहिर की है। Luv Sinha हीरो नहीं बनना चाहते थे, बल्कि वो सुपर विलेन बनना चाहते हैं ताकि उनका रोल दर्शकों को हमेशा याद रहे। इस मामले में उनके आदर्श शोले का गब्बर, पद्मावत का अलाउद्दीन खिलजी और once upon a time in Mumbai का दाऊद इब्राहिम जैसे किरदार हैं। अपनी एक ख्वाहिश उन्होंने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट में लिखकर भी जाहिर की। उन्होंने लिखा कि वो ऋतिक रोशन की फिल्म क्रिश फोर में नेगेटिव रोल करना पसंद करेंगे। हालांकि उनके पिता की हिट फिल्म विश्वनाथ के रीमेक में लीड रोल करना भी उनकी ख्वाहिश है। लगान और मुन्ना भाई एमबीबीएस जैसी हिट फिल्मों का हिस्सा रही एक्ट्रेस Gracy singh सिनेमा की दुनिया से लगभग गायब ही हैं। हाल ही में उन्होंने एक इंटरव्यू में इसकी वजह साफ की। उन्होंने कहा कि उनकी फिल्मों में और काम करने की इच्छा नहीं होती है। उन्होंने कहा, मैंने फिल्मों में सात आठ साल काम किया है और इसमें से अधिकतर रीजनल सिनेमा की फिल्में रही हैं। मेरी कभी फिल्मों में लगातार काम करते रहने की और किसी रेस का हिस्सा बनने की इच्छा नहीं थी। समस्या ही तब शुरू होती है जब आप उम्मीदें बांध लेते हैं। मैं हमेशा वर्तमान में रहना पसंद करती हूँ। उन्होंने आगे कहा, मेरे मैनेजर जोशी जी मेरे प्रोजेक्ट्स का ख्याल रखते थे, वही प्रोड्यूसर्स को अप्रोच करते थे। साल 2008 में वो गुजर गए। उनके बाद मेरी इच्छा डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स को कॉल करने की भी कभी नहीं हुई। यहाँ तक कि मेरे पास किसी का नंबर भी नहीं था। शक्तिमान फेम एक्टर Mukesh Khanna एक बार फिर भिड़ गए हैं। इस बार निशाने पर हैं Shahrukh khan और Ajay Devgn. गुस्से की वजह है इन कलाकारों द्वारा शराब, सिगरेट, गुटखा आदि चीजों का विज्ञापन करना। Mukesh Khanna ने एक ट्वीट किया जिसमें अजय के विमल गुटखा एड की तस्वीर है और जिस पर लिखा है, कभी खुद खाकर देखा है। इसके अलावा उन्होंने एक वीडियो भी पोस्ट किया जिसमें वो कहते हैं, मुझे शिकायत उन बड़े एक्टर्स और बड़ी हस्तियों से है जो ऐसे प्रोडक्ट्स का विज्ञापन करते हैं, अपनी शक्ल देकर, पर्सनैलिटी बेचकर, मैन ऑफ एक्शन जुबा केसरी कहकर हीरो बन जाते हैं। छोटे स्टार्स का ठीक है, लेकिन बड़े ऐसा क्यों करते हैं? गांव में बैठा हुआ छोटा बच्चा जो Shahrukh को सिगरेट पीता देख रहा है, वो यही सोचेगा कि ये अच्छी बात है। इन बड़े स्टार्स को जिम्मेदारियों का एहसास होना चाहिए।
आखिरी खबर Salman Khan की बहुप्रतीक्षित फिल्म Radhe के बारे में है। सुनने में आ रहा है कि इस फिल्म के तमाम Rights तकरीबन 211 करोड़ रुपयों की असाधारण कीमत पर खरीद लिए गए हैं। ट्रेड एनालिस्ट कोमल नाहटा के अनुसार जी एंटरटेनमेंट एंटरप्राइज ने Radhe के थिएट्रिकल, डिजिटल, सैटेलाइट और म्यूजिक जैसे तमाम Rights खरीद लिए हैं। हालांकि फिल्म इंफॉर्मेशन डॉट कॉम के मुताबिक अभी अग्रीमेंट साइन होना बाकी है। इस मामले में Salman Khan और जी के सीईओ पुनीत गोयनका के बीच एक मीटिंग हुई, जिसके बाद अग्रीमेंट साइन होना महज फॉर्मेलिटी ही है। इस डील को हिंदी सिनेमा के इतिहास की सबसे बड़ी डील कहा जा रहा है। ये भी स्पष्ट है कि इतनी बड़ी रकम की डील के बाद Radhe ओटीटी पर तो नहीं रिलीज होने वाली है, सिनेमाघरों में ही रिलीज होगी। कुछ दिन पहले ऐसी खबरें चली भी थीं कि ये फिल्म ओटीटी पर रिलीज की जा सकती है, लेकिन इस डील के साथ ही ऐसी खबरों पर लगाम लग जाएगी। Prabhu Deva निर्देशित ये फिल्म इस साल Eid पर रिलीज होनी थी। कोरोना ने सारे प्लान्स बिगाड़ दिए। अब बताया जा रहा है कि Radhe साल 2021 की Eid पर रिलीज होगी। The cinema show में आज के एपिसोड में बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी 2020 के अंतिम एपिसोड के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।